नमस्कार, स्वागत है आपका LIVE KHABAR में। मैं हूं आपके साथ पूजा झा। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। एटा में राजनीतिक तूल पकड़ते जा रहे शिक्षिका शिवानी हत्याकांड में नया मोड़ आया है। शिवानी की हत्या के आरोप में फरार चल रहे दीपक के पिता ने शिवानी के पिता पर ही ऑनर किलिंग का आरोप लगाते हुए अपने बेटे दीपक की भी हत्या की आशंका जताई है और न्याय की गुहार लगाने एसएसपी कार्यालय पहुंचे। दीपक के परिजनों ने अपने बेटे के साथ मृतक शिक्षिका की फोटो दिखाते हुए कहा कि दोनों में प्रेम संबंध थे, जो शिवानी के परिजनों को मंजूर नहीं था, इसलिए हो सकता है कि शिवानी के परिजनों ने शिवानी के साथ ही उनके बेटे की भी हत्या कर दी हो, क्योंकि जिस दिन से शिवानी लापता हुई थी उसी दिन से उनका बेटा दीपक भी गायब था। फिलहाल मामले में पुलिस ने ऑनर किलिंग के पहलू पर भी जांच करने का आश्वासन दिया है। बता दें कि पूरा मामला गांव गड़िया का है, जहां शिवानी 12 अप्रैल 2018 को घर से सामान लेने गई थी और तब से ही गायब थी और 25 जून को उसका शव मिला, जिसके बाद शिवानी के परिजनों ने दीपक और उसके साथियों पर गैंगरेप कर हत्या का आरोप लगाया था। मेरठ के शिवा अल्ट्रासाउंड सेंटर पर हरियाणा की टीम ने छापेमारी करके लिंग परीक्षण करने वाले डॉक्टरों को रंगे हाथों गिरफ्तार किया। बताया जा रहा है कि इस सेंटर पर पंद्रह हजार में बेटियों को कोख में ही मारने का धंधा जोरों शोरों से चल रहा था, जिसकी सूचना मिलने पर हरियाणा टीम ने आरोपियों को रंगे हाथों दबोचने की योजना बनाई, जिसके चलते एक महिला को अल्ट्रासाउंड सेंटर में ग्राहक बनाकर भेजा और पूरे रैकेट का पर्दाफाश हो गया। फिलहाल पुलिस ने चार आरोपियों को हिरासत में ले लिया है। आगरा के गुलाब नगर में लूट के इरादे से दो बाइक सवार अज्ञात बदमाशों ने एक पशु डॉक्टर को गोली मारकर हत्या कर दी। दरअसल पशु चिकित्सक मलखान सिंह क्लिनिक से घर जा रहे थे, तभी बाइक सवार लुटेरों ने लूट के लिए रुपए मांगे, जिसका विरोध करने पर बदमाशों ने उन्हें गोली मार दी। वहीं घटना की सूचना के घंटों बाद पुलिस मौके पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और मामले की जांच में जुट गई। मुजफ्फरनगर में पुलिस की एक ही दिन में दो जगह बदमाशों से मुठभेड़ हुई, जिसमें पहली मुठभेड़ भोपा थाना और दूसरी मुठभेड़ बुढ़ाना मोड़ पर हुई, जिसमें पुलिस ने दो बदमाशों के साथ एक बीस हजार के इनामी बदमाश को मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार किया। मुठभेड़ में बीस हजार के इनामी बदमाश के साथ एक सिपाही भी घायल हो गया और एक बदमाश मौके से फरार हो गया। वहीं एसपी सिटी ने बताया कि पकड़े गए इनामी बदमाश के पास से पुलिस को देसी पिस्टल, एक मस्कट कारतूस और एक चोरी की बाइक भी बरामद हुई है। बिजनौर के तहसील नगीना में सपा कार्यकर्ताओं ने बीजेपी विधायक सुरेंद्र नाथ सिंह के विवादित बयान पर उनका पुतला फूंककर अपना विरोध जताया। बता दें कि विधायक सुरेंद्र ने विवादित बयान देते हुए कहा कि अगर भगवान राम भी होते तो रेप की घटनाओं को नहीं रोक सकते थे, जिससे गुस्साए कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया और कहा कि विधायक भगवान को ऐसे बोल सकते हैं तो आम जनता को क्या समझते होंगे।
खबरों में फिलहाल इतना ही। यूपी की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए LIVE KHABAR।